बिजली विभाग की लापरवाई जेल रहे 300 परिवार उत्तविदेश की जनपत मुरदवाद की कुनर की इलाके में सेक्डो ग्रामेड बिजली विभाग की गोर लापरवाई का खाम्याजा पिछले एक हपते से भुगतने को मजबूर हैं बिजली नहीं मुरदवाद की कुनर की विधार सबाद चेत्र का जीतिया फिरोजपूर आज 2020 में भी पिछले एक हपते से अंधेरे में डूबा हुआ है प्रिदेश की योगी सरकार की बिजली को लेकर बहुत सारी योजनाय चल रही है लेकिन वो सब जेतिये फ्रोजपूर पहुचने के पूरवी दम तोड़ रही है जुलाई के महीने में भीशण गर्मी और बढ़सात के चलते ग्रामेडों की परिशानिया और बढ़ गई है गरामेडों के अनुसार छेत्री जेए कुछ सुनने को तयार नहीं है जबकि उनके गाउं में लगा बिजली का ट्रांसपार्मर एक हफ्ते से फुका पड़ा है इस्थानी इसतर पर कई बार शिकायत करने के बाद भी सितिजस की तस्थ बनी हुई है आग को उस्तरे में हो जाती है जब मुक्यमंत्री पोर्टल पर रजिस्टर्ट शिकायत कराने के बाद भी कोई सुनने वाला नहीं है आज अपने वीच मीडिया की मौजूद की देख जरूर गिरामेडों के चेहरों पर कुछ उम्मीद दिखाई दी तो उन्होंने बिजली नहोंने के बाद कहते हुए अपना दर्द बैया कर दिया किरामेडों के अनुसार इस ट्रांसफार्मर के फुक्ने से लगवक 300 परिवार आहते हैं वो मीडिया के मार्दियम से विजली विभाग के उच अधिकारियों से नियाय की गुहार लगा रहे हैं यह प्रणसफार्मर खराब है जिससे गाववालों को जाड़ा परिसानी ब्ली नाने की बज़े से और इस प्रांसफार्मर पर कंसे गम से कम साथी गाववकर को दो हैं हमारे में लगवाव तीन सोडर तीन 10 में गर्जां चारओं सार ऑप से चयार और द्रक्रार उंदीस के लेकिन कोई भी संतोज जनक नाता जवाब मिला है और नो किसी आधिकाई नहीं आके देखा है जई साथ से बात हुई तो वह पंद्रे-वीच दिन के लिए कहना है का पंद्रे-वीच दिन इसको बदने के लिए इसे एक सब्सक्राइब हो गया तीन-चार दिन इसके जो प्रा प्राद प्राद दिन आके मांने